नमस्कार दोस्तों, मैं हरेंद्र आपका India education hub के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, हम geography के टॉप 200 क्वेश्चन देख रहे हैं। तो उस कड़ी में हम इससे पहले तीन वीडियो बना चुके हैं geography के टॉप 200 क्वेश्चन पे। तो अगर आपने वो नहीं देखे तो जाके देख लीजिए। और ये हमारा चौथा वीडियो है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो आप सभी प्रवेश परीक्षाएँ और सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वीडियो। आपके लिए एक खुशखबरी है, हिस्ट्री के भी स्टार्ट कर दिए गए हैं टॉप 200 क्वेश्चन। सॉरी, इसमें हिस्ट्री के 300 कराएंगे, 200 नहीं, क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री और आपकी मिडवल हिस्ट्री, तो सबके आपके सौ सौ क्वेश्चन होंगे। तो हिस्ट्री के 300 होंगे। और इसमें क्या क्या चल रहा है आप जीएस में, वो पहले मैं आपके लिए बता दे रहा हूँ। देख लीजिए, जीएस का प्रैक्टिस सेट चल रहा है हिंदी और इंग्लिश में। 25 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं इंग्लिश लैंग्वेज में और उसमें हिंदी में समझाया गया, और आपके 5 से 6 प्रैक्टिस सेट करा चुके हैं हिंदी में, तो वो जाके देख लीजिए। उसमें आपके सभी मिक्स क्वेश्चन रहते हैं हर सब्जेक्ट के, तो वो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसको देखने के बाद आप काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करेंगे और डायरेक्ट क्वेश्चन भी एग्जाम में आपके आ सकते हैं। वो चल रहा है। हिंदी का प्रैक्टिस सेट चल रहा है और हिंदी का सिलेबस भी कराया जा रहा है, वो करिए आप। रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, वो भी आप करिए। और इसके अलावा हमारे चैनल पर आप जानते ही हैं जो टॉप 200 बेहतरीन सीरीज है क्वेश्चनों की, वो भी स्टार्ट कर दी गई। इस क्रम में हिस्ट्री की हिस्ट्री के, के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, उसका पहला वीडियो आ गया है, आप वो देखिए। और geography के आप जानते ही चल ही रहे, तो geography का हमारा चौथा वीडियो है, इसको आगे कंटिन्यू किया जाएगा। इसमें आज हम geography के 50 क्वेश्चन कर लेंगे। ये 50 क्वेश्चन आपके लगभग 100-150 क्वेश्चन के बराबर होंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन हम कई क्वेश्चन आपको पता डिस्कस करते हैं। तो इस तरह से आपके 200 क्वेश्चन से आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी और आगे पॉलिटी के भी 200 क्वेश्चन आएंगे। तो आपके लिए यहाँ पर हर सब्जेक्ट के टॉप 200 क्वेश्चन कराए जाएंगे, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये थोड़ा सा मैंने समय लिया आपके लिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए, तो अब बात करते हैं हम आपके लिए जो आज का क्वेश्चन है हमारा पहला, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती? ये क्वेश्चन हमारा रिपीट है। अगर आपने इसका आंसर आपको नहीं पता, इससे पहले वीडियो देखनी है देखिए, तो आपने ध्यान से नहीं देखी है या आपने रिवीजन नहीं किया अच्छे से, क्योंकि आपको साथ में रिवीजन करने करते चलना है, क्योंकि रिवीजन आपका इंपॉर्टेंट है बहुत। तो इसका आंसर है आपका ए, असम, क्योंकि क्वेश्चन रिपीट था सेम। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, आप देख सकते हैं, हरित क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? तो जो ग्रीन रेवोल्यूशन है उसके पिता किसे कहा जाते हैं, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। तो हरित क्रांति के पिता कहा जाते हैं नॉर्मन बोरलॉग, ये आपके। और इंडिया में हरित क्रांति के पिता कहा जाते हैं एम एस स्वामीनाथन। और इंडिया में हरित क्रांति आई 1966 से 67 के समय। इसमें गेहूं और धान के जो उत्पादन है उसमें भारी वृद्धि हुई, क्योंकि उसमें हमने तकनीक का प्रयोग किया, आधुनिक तकनीक का, और हमने हाइब्रिड बीज का उपयोग किया। तो इसलिए हमारे हरित क्रांति में हमारी जो पैदावार थी उसमें फसलों में, जिसमें विशेषता गेहूं और धान, उसमें हमारी उपज बहुत अच्छी हुई।
और जो आप वर्गीस कुरियन देख रहे हैं, इन्हें हम कहते हैं जो सफ़ेद क्रांति है, यानी कि जो सफ़ेद क्रांति दूध से रिलेटेड रहती है, तो उसके जनक यही है, ये है, ये है वर्गीस कुरियन। और जो आप अमूल कंपनी देखते हैं उसके फाउंडर भी वर्गीस कुरियन है। अमूल कंपनी जो दूध बेचती है, दूध से लेकर अब तो बहुत प्रोडक्ट बनाती है दूध से रिलेटेड, तो वो इन्हीं की कंपनी है, इन ये भी इसके फाउंडर थे। अमूल टेस्ट ऑफ इंडिया उसका जिंगल है, ये भी आपको एग्जाम में रख, याद रखना है। अमूल का जिंगल पूछ लेता है एग्जाम में, टेस्ट ऑफ इंडिया। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, आप देख सकते हैं, यदि दिल्ली में कोई मैच सुबह दस बजे शुरू होता है तो लंदन में दर्शक उसे किस समय देखेंगे? जैसा कि आप जानते ही हैं, जो दिल्ली का समय है वो लंदन से साढ़े पाँच घंटे आगे रहता है, तो भारत का समय रहता है वो लंदन से साढ़े पाँच घंटे आगे रहता है, तो हम दस बजे से साढ़े पाँच घटा देंगे तो इससे हमें लंदन का समय मिल जाएगा। इसको हम देखिए नौ साठ साढ़े पाँच घटा दीजिए, ये आपका साठ में से तीस गया, तीस बचा, नौ में से पाँच गया चार, ये लीजिए साढ़े चार बजे लंदन में दर्शक देखेंगे उस मैच को। साढ़े चार ऑप्शन है, ये देखिए ऑप्शन बी। और जो भारतीय मानक समय रेखा है, ये आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो भारतीय मानक समय रेखा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है आपका, वो आपकी जो भारतीय मानक समय रेखा है वो आपकी इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है, ये आपको पता होना चाहिए। इलाहाबाद के नैनी के पास से गुजरती है वो रेखा, एग्जाम में पूछा गया इंपॉर्टेंट, और वो है आपका साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर से ये रेखा गुजरती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछेगा, इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, पोलावरम प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है? तो पोलावरम प्रोजेक्ट आपका आंध्र प्रदेश का है, बहुउद्देशीय परियोजना है, और यह आपका जो गोदावरी नदी पर बना हुआ है, गोदावरी नदी पर। गोदावरी नदी का उद्गम स्थान बताइए, मैंने आपको इससे पहले वीडियो में बना बताया है, तो आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा? तो ये इसका आंसर है आपका एन एच फोर्टी फोर, ये आपका सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है और इसे एन एच सेवन भी कहते थे पहले। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य, तो इसका आंसर है आपका, आप देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका आंसर है आपका ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक पहले नंबर पे आपका, दूसरे पे केरल है, तीसरे पे आपका तमिलनाडु है। ये देखिए तीसरे पे आपका तमिलनाडु। तो साउथ के ही सभी है राज्य आपके। पहले पे आपका कर्नाटक, दूसरे पे केरल और तीसरे पे आपका तमिलनाडु। का से कॉफ़ी, का से केरल, का से कर्नाटक, ये ध्यान रखना। इस तरह से अगर आपको थोड़ा सा हम इससे रिलेटेड कर सकते हैं, चीज़ों को एक दूसरे से रिलेट करके आपको लंबे समय तक याद रख सकते हैं। तो भाई मैं कोशिश करता हूँ आपको कुछ चीज़ें रिलेट कर दूँ। मेघालय राज्य कब अस्तित्व में आया? तो मेघालय राज्य बना है आपका उन्नीस सौ बहत्तर में, तो ये आपको इम्पोर्टेंट है। और मेघालय की गारो खासी, गारो खासी जयंतिया, तीन पहाड़ियाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती हैं। जयंतिया, गारो खासी, ये है जयंतिया। तो ये आपके तीन इंपॉर्टेंट पहाड़ियाँ हैं जो मेघालय की, जिनसे कई बार क्वेश्चन बना है। और आपका उन्नीस सौ तिहत्तर आपकी इंपॉर्टेंट डेट है, आपको याद रखना है। इससे आपका टाइगर प्रोजेक्ट, आपका जो टाइगर प्रोजेक्ट है वो आपका उन्नीस सौ तिहत्तर में लॉन्च किया गया था। तो टाइगर प्रोजेक्ट है वो उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ-, क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस डेट को भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में एकमात्र मटमैला ज्वालामुखी किस स्थान पर है? एकमात्र आपका जो मटमैला ज्वालामुखी वो किस स्थान पर है? तो इसका आंसर है आपका बाराटांग द्वीप। बाराटांग द्वीप है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का एक हिस्सा है। आप देख सकते हैं कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका वो है आपका छत्तीसगढ़ में। ये आपका भारत सरकार ने उन्नीस सौ बयासी में से राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया था। तो उन्नीस सौ बयासी में ये बना है आपका। और आपका पश्चिम बंगाल में सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान है, सुंदरबन डेल्टा भी पश्चिम बंगाल में, तो यहाँ से रिलेटेड ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। और आपका उड़ीसा में भीतरनिकाय, भीतर निकाय, तो ये आपका राष्ट्रीय उद्यान है। और झारखंड का आप कमेंट करके बताइए झारखंड में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है। और आपका दुधवा नेशनल पार्क उत्तर प्रदेश में है, लखीमपुर खीरी में, ये भी एग्जाम में पूछा गया, इंपॉर्टेंट है दुधवा नेशनल पार्क, ठीक है। और आपका जिम कॉर्बेट, ये आपका उत्तराखंड में है, जिम कॉर्बेट। और आपका अंसी नेशनल पार्क है कर्नाटक में, याद रखना है। और आपका ये गुंडी नेशनल पार्क है, गुंडी, तो ये आपका तमिलनाडु में है। और आपका एक गिर नेशनल पार्क है, ये आपका गुजरात में है।
इसको गा से गुजरात, गा से गिर, गा से गिर, गा से गुजरात, इससे ऐसे भी याद रखते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क थे जो हमेशा पूछे जाते हैं। काजीरंगा आपका असम में, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट कई बार पूछा गया। तो आपको ये इस तरह से नेशनल पार्क याद रखने, आप सभी नेशनल पार्क याद रखिए, कोई भी कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर आप कहेंगे तो मैं अलग से आपको नेशनल पार्क पर वीडियो बना दूंगा, अगर आपकी डिमांड रहेगी तभी। तो इसमें आप कमेंट करके बताइए अगर आपको नेशनल पार्क पर अलग से वीडियो चाहिए तो। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, सिंधु नदी कौन सी सहायक नदी मानसरोवर झील से निकलती है? सिंधु नदी की जो कौन सी सहायक नदी जो मानसरोवर झील से निकलती है? तो सिंधु नदी की जो सहायक नदी है मानसरोवर झील से निकलती है वो है आपकी सतलुज, और ये निकलती है राक्षस ताल या राकस ताल कैसे कहते हैं, मानसरोवर के पास राक्षस ताल, और इसे हम राकस ताल भी कहते हैं, राकस ताल। तो वहाँ से निकलती है मानसरोवर के पास से ही। उसके बाद सतलुज आपकी मिलती है चिनाब में, और चिनाब मिलती है आपकी सिंधु में, और सिंधु पाकिस्तान से होते हुए बताइए कहाँ गिरती है जाके, पाकिस्तान से होते हुए जाके बताइए कहाँ गिरती है सिंधु, मतलब संगम कहाँ है उसका। और सिंधु का भी संगम वो उद्गम मानसरोवर झील के पास ही है, कैला-, मानसरोवर झील के पास जो कैलाश पर्वत है उसके पास ही है सिंधु नदी का भी जो आपका उद्गम स्थान है। आज का वीडियो हो गया है, ये आपके हमारे geography के 50 क्वेश्चन टॉप हो चुके हैं, जिसमें हमने लगभग 100 प्लस क्वेश्चन देख कर चुके हैं। अगर एक क्वेश्चन से दो रिलेटेड माने तो हम लगभग 100 से ज़्यादा क्वेश्चन कर चुके हैं, लगभग 100 से 150 क्वेश्चन आपके इसमें डिस्कस कर चुके हैं इन सिर्फ 50 क्वेश्चनों में। और आगे आपके जो 150 क्वेश्चन बचे हैं वो भी आपके कराए जाएंगे। तो आपको कमेंट करके बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो लाइक कर देना है और अपने दोस्तों के साथ में व्हाट्सअप फेसबुक पे शेयर कर दीजिएगा जितने भी आपके ग्रुप हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। यहाँ पर आपके पूरी तरह की कराई जा रही आपके चाहे यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम हो कोई भी, या फिर आपका कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, तो उससे रिलेटेड आपके जितने भी टॉप सीरीज चल रही है वो आप देख सकते हैं और प्लेलिस्ट में हमारे बाकी चेक कर सकते हैं। आपके लिए यहाँ पर हम सब फ्री करा रहे हैं, एकदम बिल्कुल मुफ्त में है, कोई भी पेड कोर्स नहीं है यहाँ पर, सब कुछ फ्री है आपके लिए। तो आप इंजॉय करिए और अच्छे से पढ़ते रहिए और रिवीजन करते रहिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।